बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Exercise 6.3 की रिमेनिंग क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। Question No 4, इससे पहले हम तीन क्वेश्चन कर चुके हैं। सो Question No 4 में कह रहे हैं कि what should be added to number second, what should be subtracted from number third, for what value of x the expression this so that f become perfect square, ठीक है। वन एक्सप्रेशन है इसका, चलो हम फर्स्ट स्क्वायर रूट मालूम करते हैं। That is what four x four minus twelve x cube plus 17x square minus 13x plus 6. So taking square this, ठीक है, Division Method से हम इसका स्क्वायर मालूम करते हैं। सो, इसका स्क्वायर क्या होगा, 4 का 2 और x रेस्ट पावर 4 का square that is x square, ठीक है। सो टू एक्स स्क्वायर में यहाँ पे भी अच्छा इनको मल्टीप्लाई करें, that is what four x raised power four हो जाएगा। सब्ट्रैक्ट करवा रहा हूँ तो ये कैंसिल हो जाएगा। इन दोनों टर्म्स को मैं नीचे शिफ्ट करवा रहा हूँ, that is twelve x cube plus seventeen x square, ठीक है। सो इनको डबल कर देते हैं, ठीक है, इसको 2 से मल्टीप्लाई करते हैं। So that is now what, that will be equal to four x square. So इस फोर एक्स स्क्वायर को means minus twelve x cube को आप इस पर डिवाइड करें, means minus twelve x cube को मैं डिवाइड कर रहा हूँ किससे, फोर एक्स स्क्वायर से। सो ये स्क्वायर कंप्लीट कैंसिल हो जाएगा। So that is three minus minus three x, ठीक है। So that is minus three x. अब इस पूरे टर्म को माइनस थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करें, minus three four are twelve x cube हो जाएगा और three three are nine plus nine x square. So subtract करें, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस, ये कैंसिल हो रहा है। So seventeen minus nine, so that is eight x square, ठीक है। और बाकी दो टर्म्स ये दो इसको नीचे शिफ्ट करवा रहा हूँ, ठीक है। So that is minus thirteen x और प्लस सिक्स। सो इसको 2 से मल्टीप्लाई करवा रहा हूँ, जो क्वोशंट आप लोगों का है that is four x square और माइनस सिक्स एक्स, ठीक है। इसको भी कर सकते हैं। सो इसको नहीं मल्टीप्लाई करना होगा, डायरेक्ट इस 3 को मल्टीप्लाई करें 2 से, सो सिक्स एक्स आ जाएगा। अब यहाँ से two, two, two four are eight means आप लोगों का प्लस टू और एक्स स्क्वायर यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर यहाँ पे, सो प्लस टू से मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। So two four are eight x square minus twelve x और प्लस टू टू ज़ार फोर। सो सब्ट्रैक्ट करें, ये माइनस ये प्लस हो जाएगा और ये भी आप लोगों का माइनस हो जाएगा। सो ये कैंसिल हो रहा है। So thirteen minus twelve, so that is minus x हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि थर्टीन का साइन ज़्यादा है। सो माइनस एक्स और यहाँ से six minus four that is plus two, ठीक है। सो फर्स्ट हमारे फर्स्ट क्वेश्चन में वो कह रहे हैं कि क्या what should be added, means इसको हम क्या करें, इसके साथ क्या ऐड करें कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, ठीक है। सो मींस यहाँ पे हमारे पास ज़ीरो आना चाहिए, मींस चलो ठीक है क्या ऐड करें, मींस अगर ये माइनस एक्स प्लस टू जो आप लोगों का रिमाइंडर आ चुका है इसके साथ मैं क्या ऐड करूं कि ये रिजल्ट आप लोगों के पास ज़ीरो आ जाए, ठीक है। जब तक ये रिमाइंडर ज़ीरो हो तब ये परफेक्ट स्क्वायर होगा, अदरवाइज नहीं। सो ऐड क्या करूं, लेट्स से चलो मैं कह देता हूं वाई, आप वाई ऐड करें तो रिजल्ट ज़ीरो आ जाए। So you you have to find the value of y, ठीक है। सो वाई मालूम करने के लिए वाई आप लोगों के पास इस साइड पे, इसको भी इस साइड पे शिफ्ट कर रहा हूँ, so minus x plus x हो जाएगा और ये टू जो है ये माइनस हो जाएगा। अब अगर आप इस एक्सप्रेशन के साथ एक्स माइनस टू ऐड करें तो ये आप लोगों का रिमाइंडर जीरो हो जाएगा। सो ऐड करने से ये आ रहे। इसी तरह सेकंड वो कह रहे हैं कि क्या सब्ट्रैक्ट करें, ठीक है। सेकंड पार्ट कह रहे हैं कि क्या सब्ट्रैक्ट करूं, सो मींस सब्ट्रैक्शन के लिए, ठीक है, मैं सब लिख रहा हूं, means minus x plus two से मैं क्या सब्ट्रैक्ट करूं, चलो लेट्स से वाई के रिमाइंडर आप लोगों का क्या हो जाए, जीरो आ जाए। सो वाई को आप उस साइड पे शिफ्ट करें, so y is equal to, ठीक है, यहाँ पे ये y में शिफ्ट करवा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे इसका साइन माइनस है, तो ये उस साइड पे जाके ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। So minus x plus two is equal to y. So ये सब्ट्रैक्ट करने से आप लोगों के पास ये रिजल्ट, ऐड करने से ये, ठीक है, that is plus x minus two y और सॉरी माइनस टू, और सब्ट्रैक्ट करने से माइनस एक्स प्लस टू, अगर आप इससे सब्ट्रैक्ट करें तो ये परफेक्ट स्क्वायर। लास्ट में कह रहा है थर्ड नंबर के what will be the value of x, ठीक है, what will be the value of x, the expression this become perfect square. So x की क्या कीमत, मींस ये आप लोगों के पास जीरो आना चाहिए, ठीक है, ऐड और सब्ट्रैक्ट में नहीं कर रहा हूँ, ये कंप्लीट क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। Means x plus two equal to zero. So इस एक्स को मैं उस साइड पे शिफ्ट कर रहा हूँ, so two is equal to x. So means अगर आप एक्स की जगह क्या पुट करें, टू पुट करें, so you will get perfect square, ठीक है। सो हमारे पास ये तीन आंसर आ रहे हैं। एडिशन के लिए क्या ऐड करूं, ये टर्म, ठीक है, क्या सब्ट्रैक्ट करूं, ये टर्म, और x की कीमत आप लोगों के पास टू आ रहा है कि अगर आप x की जगह टू पुट करें so you will get perfect square, ठीक है। x इस पूरे एक्सप्रेशन में आप x की वैल्यू टू पुट कर दें तो you will get a perfect square.
अगर अच्छा Question No 5 भी Question No 4 ही की तरह है, लेकिन यहाँ पे आप लोगों ने x की कीमत नहीं मालूम करना है, सिर्फ सब्ट्रैक्ट और ऐड करना है, ठीक है। सो इसको भी चलो उसी तरह आप लोग क्या करें, इसका स्क्वायर रूट फर्स्ट मालूम कर लेते हैं, that is what x raise to power four minus four x cube plus ten x plus seven. So इसमें आप एक्स स्क्वायर मिसिंग है, उसके लिए आप लोगों को यहाँ पे भी जगह छोड़ सकते हैं, आगे डायरेक्ट भी आप कर सकते हैं। So that is what x square, so x square से ये होगा, that is x raise to power four, subtract कर रहा हूँ, ये प्लस माइनस हो जाएगा, ये cancel, minus four x cube plus ten x, ठीक है, और प्लस सेवन आप चलो लिखना चाहते हैं, इसमें एक्स स्क्वायर मिसिंग है, यहाँ पे आप इसके लिए जगह छोड़ दें, या अगर यहाँ पे आ रहे हैं तो आप लोग बाहर भी लिख सकते हैं। सो that is, उसको टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, सो टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब किससे हो रहा है, माइनस टू टू ज़ार फोर, टू आएगा, और ये एक्स क्यूब है, एक्स से डिवाइड करें so x, so that is what minus two x minus four x cube, और टू टू ज़ार फोर, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus four x square. So x square यहाँ पे नहीं है, इसको चलो मैं बाहर लिख रहा हूँ, ठीक है। वैसे आप यहाँ पे इसके लिए जगह छोड़ के लिख सकते हैं। So plus four x square, so अब सब्ट्रैक्ट करवा रहा हूँ, ये प्ल-, अ, प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा, ये कैंसिल हो रहा है। फोर, अ, फोर एक्स स्क्वायर को मैं पहले लिख रहा हूँ, that is what four x square, लेकिन माइनस साइन के साथ, ठीक है, plus ten x plus seven. अब इसको टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, so that is two x square और माइनस टू टू ज़ार फोर एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब ये माइनस टू से हो रहा है, ठीक है, माइनस टू, सो यहाँ पे भी आप माइनस टू लगा दें, so that is what minus two to ज़ार फोर एक्स स्क्वायर, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस एट हो जाएगा, टू एट एक्स और minus minus plus four, so ये प्लस, ये माइनस, ये माइनस, ये कैंसिल हो रहा है। So ten minus eight, so that is two x और seven minus four that is plus three, ठीक है। सो यहाँ पे फर्स्ट वो कह रहे हैं कि क्या सब्ट्रैक्ट किया जाए, सो सब्ट्रैक्शन के लिए नंबर वन में लिख रहा हूँ, सब्ट्रैक्शन के लिए means two x plus three से मैं क्या सब्ट्रैक्ट करूँ, वो वाई में लिख रहा हूँ कि रिजल्ट क्या आ जाए, रिमाइंडर जीरो आ जाए, ठीक है। टू एक्स प्लस थ्री ये रिमाइंडर हमारा जीरो होना चाहिए। सो मैं क्या सब्ट्रैक्ट करूँ, मीन्स इससे आप लोग वाई सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, सो वाई को मैं उस साइड पे शिफ्ट कर रहा हूँ, so that is what two x plus three is equal to y, ठीक है। अगर आप वाई सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं मीन सब्ट्रैक्शन से ये, अगर आप इस एक्सप्रेशन से ये सब्ट्रैक्ट करें ये टर्म, सो ये आप लोगों के पास रिमाइंडर फिर जीरो आएगा, ठीक है। सो सब्ट्रैक्शन के लिए आप लोगों के पास ये आंसर आ रहा है। अब क्या ऐड करूं, Add means two x plus three के साथ मैं क्या ऐड करूँ, मींस वाई ऐड करवा रहा हूँ, सो रिजल्ट ज़ीरो आ जाए। सो अब ये वाई प्लस है तो वाई अपनी जगह पे छोड़ दे और इसको उस साइड पे शिफ्ट करे। So minus two x minus three. अगर आप ये सब ऐड करें, ये टर्म ऐड करें तो ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। अच्छा, Question No 6 में कह रहे हैं कि for what value of L and M for which the following expression will become a perfect square. ठीक है, इसमें दो पार्ट्स आप लोगों को गिवन है और फर्स्ट एक चलो सॉल्व कर देते हैं, that is x raise to power four plus four x cube plus sixteen x square plus L x और प्लस एम। सो हल एल और एम की कीमत मालूम कर रहे हैं कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। So x raise to power two, so means ये एक्स स्क्वायर से फर्स्ट हो रहा है, so x raise to power four, ठीक है, इसको सब्ट्रैक्ट करवा रहा हूँ, cancel. So four x cube plus sixteen x square, अब इसका छोड़ के टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, so two x raise to power two, so two two ज़ार फोर मीन्स टू एक्स से होगा, ठीक है, प्लस टू, ठीक है। अगर आप लोगों को डायरेक्ट समझ नहीं आ रहे तो this divided by this means four x cube को आप टू एक्स स्क्वायर पे डिवाइड करें, ठीक है। सो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर के साथ क्यूब के साथ कैंसिल हो जाएगा और ये टू, सो टू एक्स, ठीक है, यही टू एक्स मैं यहाँ पे भी लगा रहा हूँ, यहाँ पे लगा रहा हूँ। अब इस टू एक्स को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई करें, सो टू टू ज़ार फोर एक्स क्यूब और टू टू ज़ार four x into x x square हो जाएगा। सो सब्ट्रैक्ट करें, माइनस माइनस ये कैंसिल हो रहा है, so sixteen minus four that is what, that is twelve x square, ठीक है, plus L x plus M. अब चलो या तो इसको आप सिर्फ इसको टू से मल्टीप्लाई कर दें, मीन्स ये टू एक्स स्क्वायर अपनी उसी जगह पे आ रहा है और इसको टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, सो टू टू ज़ार फोर एक्स, ठीक है, या डायरेक्ट इसको दोनों को टू से मल्टीप्लाई करें, so two x square plus four x. अब यहाँ पे ये हो रहा है प्लस सिक्स, ठीक है, सो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर को आप टू एक्स स्क्वायर पे डिवाइड करें, सो टू सिक्स ज़ार मीन्स ये सिक्स हो जाएगा, ठीक है, plus six, so two six ज़ार twelve x square plus twenty four x, ठीक है, फोर सिक्स ज़ार ट्वेंटी फोर और सिक्स सिक्स ज़ार थर्टी सिक्स। सो मैं सब्ट्रैक्ट करवा रहा हूँ, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, ये कैंसिल हो रहा है। सो यहाँ पे चेक करें, ये हमारे पास एल L minus twenty four x, ठीक है, दिस माइनस दिस, एक्स मैं कॉमन ले रहा हूँ, so L minus twenty four, L minus twenty four और plus M minus thirty six, ठीक है। ये अब दो अलहदा टर्म है, मीन्स यहाँ से भी ज़ीरो आना चाहिए और यहाँ से भी ज़ीरो आना चाहिए। सो, यहाँ अगर आप लोग चेक करें ज़ीरो तब होगा जब ये पूरा टर्म आप लोगों के पास ये टर्म ज़ीरो हो, मीन्स क्या, L minus twenty four equal zero और ये टर्म भी zero, this minus this equal to means M minus thirty six equal to zero. So यहाँ से आप एल की कीमत मालूम करवा रहे हैं, सो ट्वेंटी फोर को उस साइड पे शिफ्ट कर दें, से ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है। और एम आप लोगों के पास यहाँ पे एम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, that is इसको उस साइड पे शिफ्ट कर रहा हूँ, so that is plus thirty six, ठीक है। सो एल की कीमत ट्वेंटी फोर आ रही है जबकि एम आप लोगों के पास थर्टी सिक्स आ रहे हैं। यहाँ पे अगर आप लोग गौर से चेक करें, अगर एल की जगह मैं क्या करूँ ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेंटी फोर, तो ये माइनस ट्वेंटी फोर और प्लस ट्वेंटी फोर कैंसिल हो रहा है, जीरो आ रहा है। इसी तरह एम की जगह अगर मैं क्या करूँ, यहाँ पे थर्टी सिक्स ऐड करूँ, ठीक है, एम की जगह थर्टी सिक्स, सो ये minus thirty, minus thirty six plus thirty six आपस में कैंसिल, रिजल्ट जीरो, रिमाइंडर आप लोगों का जीरो हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह इसका सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट को अगर आप लोग चेक करें, that is forty nine x raise to power four minus seventy x cube plus one zero nine x square plus L x minus M, taking square root, so forty nine mean seven, seven seven are forty nine, x square, ठीक है, ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा, so seven x square, so that will be equal to forty nine x raise to power four, subtract करवा रहा हूँ, ये प्लस माइनस हो जाएगा, कैंसिल हो रहा है, so minus seventy x cube और plus one zero nine x square, so इसको टू से मल्टीप्लाई करें, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, फोर्टीन एक्स स्क्वायर। अब इस seventy minus seventy x cube को डिवाइड करें किससे, फोर्टीन एक्स स्क्वायर से, सो एक्स स्क्वायर तो कंप्लीट कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, और फोर्टीन, फोर्टीन फाइव ज़ार सेवेंटी, ठीक है, so that is five, so means आप लोगों के पास रिजल्ट माइनस फाइव एक्स आ रहे, सो माइनस फाइव एक्स ये होगा, ठीक है, यहाँ पे भी माइनस फाइव एक्स लगा रहा हूँ, सो इस माइनस फाइव एक्स को मल्टीप्लाई करें, माइनस फाइव एक्स को fourteen, so that is minus seventy x four और फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर, ठीक है, सब्ट्रैक्ट करवा रहा हूँ, ये प्लस ये माइनस, ये कैंसिल हो रहा है, so nine minus five that is what four और ten minus two eight x square और बाकी आप L x plus minus M है, ठीक है, माइनस एम नीचे शिफ्ट कर दे, ठीक है। अब आप इसको टू से मल्टीप्लाई करें, so that is what fourteen x square minus ten x. अब इस फोर्टीन को आप डिवाइड करें eighty four, so six fourteen are eighty four आ रहे हैं, ठीक है। सो प्लस सिक्स से मैं करवा रहा हूँ, प्लस सिक्स और प्लस सिक्स आप लोगों का यहाँ पे आ जाएगा। So that is eighty four x square minus sixty x और लास्ट आप लोगों का आ रहे minus minus plus thirty six, check करें, माइनस ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। सो, यहाँ से आप लोगों के पास ये कैंसिल हो रहा है। अब इसको चेक करें, means L plus sixty into x, ठीक है, this must be equal to zero, इससे ज़ीरो आना चाहिए, और minus m minus thirty six ये ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है, ये टर्म ज़ीरो होना चाहिए, इससे भी ज़ीरो आना चाहिए। सो हम दोनों को अलग अलग करवा रहा हूँ, ठीक है, इन इनके सम से और इनके सम से ज़ीरो आना चाहिए, रिमाइंडर आप लोगों का ज़ीरो होना चाहिए। सो, यहाँ अगर आप लोग चेक करें, so means six L plus sixty equal to zero, ठीक है, एक्स एक्स नहीं, हमें इसे कोएफिशिएंट ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है, एक्स ऑटोमेटिकली मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो होगा। सो this means कि L is equal to what, minus sixty, और यहाँ से आप minus m minus thirty six equal to zero, so m को उस साइड पे शिफ्ट कर रहा हूँ, माइनस थर्टी सिक्स अपनी जगह पे एम, ठीक है। सो एम आप लोगों का एम की कीमत माइनस थर्टी सिक्स आ रही है, जबकि एल की कीमत आप लोगों के पास माइनस सिक्सटी आ रही है। सो अगर आप ये पुट करें so you will get the remainder zero, जब रिमाइंडर जीरो होगा तो आप लोगों का ये परफेक्ट स्क्वायर होगा। सो ये था आप लोगों का Exercise 6.3। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे रिव्यू Exercise 6। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।